मोमो का नाम लेती ही आज के युवाओं के मुँ में पानी आ जाता है ये मोमो बहुत ही स्वाधिश्ट वेंजन होते हैं इस लिए इस बिजनस में आने वालों की संख्या भी बहुत तेजी से बढ़ रही है आज इस बिजनस के बारे में आप कुछ जानकारी देंगे मोमो का बिजनस कहां से शुरू किया जाए? मोमो का बिजनस उस जगा चल सकता है जहां पर युवाओं की भीड सबसे अधिक आती जाती हो जैसे मेट्रो स्टेशन, सिटी बस स्टेशन, कॉलेज, होस्टिल, शॉपिंग मॉल, सिनेमा घर, पार्क और मनरंजन केंद्र, एजुकेशन हब, बड़े होटेल और रेस्टरों के पास, बड़ी-बड़ी कैंटीन्स और होटेल के बास मॉमोस की अनेक वराइटीज हैं, ये वेज और नॉर्वेज दोनों ही बनाए जाते हैं, लेकिन भारत में कितनी तरह के मॉमोस युवाओं के बीच लोग प्रिये हैं, उनमें से कुछ इस तरह से है मॉमोस के साथ दो तरह के चट्नी बनाए जाती है, एक टमाटर और लाठ मिर्श से मिला कर मसाले डाल कर बनाए जाती है, आलू दूद क्रीम के मसालों से बनाए जाने वाले चट्नी को म्योणीज का कहते है मूमोस की दूसरी तरह की चटनी और अचार से भी खाया जाता है मूमोस को मैदी से बनाया जाता है मैदी को अच्छी से कूथ लें उनकी छोटी छोटी लोई याली पेड़े बनाकर पूरी की तरह पतला पतला बेल लिया जाता है फिर उसे अपनी मन पसंद सबजी और सोया बीन को मिलाकर फ्राई करके एक पिठी बनानी जाती है इस पूरी में इस पिठी को भरकर एक बरतन में बनानी चढ़ाकर उस पर चलनी नुमा कटोरे में तेल लगाकर ये भरे हुए मोमोस रख दिये जाते हैं और उसको 15-20 मिनट बाद उतार कर चटनी के साथ खाया जाता है इस पूरी प्रक्रिया में केवल मोमोस को भढ़ने और उसको बंद करने में ही काफी दिगधे आती हैं जो प्रैक्टिस से आसान हो जाती है इन मोमोस को फ्राई भी किया जा सकता है तंदूर में भी इने पकाया जा सकता है मोमोस बनाने के काम आने वाले उपकरण गैस टोप, दो कड़ाई, चमचे, मिक्सर ग्राइंडर, एक भगोना, छलनी, चटनी रखने के लिए बरतन, डिस्पोजल प्लेट, डिस्पोजल दोने, डिस्पोजल ग्लास, मोमोस बनाने के लिए राउ माटीरियल, चटनी के लिए कच्चा माल, टमाटर, लाल मिर्च, ल चिकन मसाले, दखनी मिर्च, पीली मिर्च, चाट मसाला, गरम मसाला, मैगी मसाला, मोमोस के लिए मैदा, नमक, फैट्स, कैसे शिरू करेंगे बिस्टन्स, अपने प्रतिदवन्दी पर पूरी नजर रखें, उसकी कमियों को ध्यान में रखकर आप ग्राहक को वो देने का प्रियास करें, जो आपका प्रतिदवन्दी नहीं दे रहा है, आप अपना प्रॉफिट और लॉस का हिसाब लगा कर, कॉम्पिटीटर से थोड़े कम रेट पर अपना माल बेचें, इससे कुछ ग्राहक आपकी और आने का प्रियास करेंगे, जब ग्राहक आएं, तो उन्ह अच्छी तरह से डील करके उसका विश्वात जीतने की कोशिश करें, इसके रावा आप जब भी अपना बिजनस शुरू करें, तो आप अपनी दुकान का प्रजार करें, दुकान या स्टॉल का शुबारम भी कुछ नए अंदास से करें, ताकि लोगों की नजरें आप पर पढ़ें और आप उसका फायदा उठाएं, कौन-कौन से लाइसेंस चाहिए? आपको बिजनस शुरू करने के लिए एक लाइसेंस लेना होगा, वो लोकल बॉडी, नगर निगम या नगर पालिका और ग्राम पंचायत से फूर लाइसेंस लेना होगा, नहीं तो इस विभा बिजनस में लागत का चमाल और बनाने के काम आने वाले उठकरन उपर लगती है, लेकिन सबसे अधिक लागत आपको अपने स्टॉल या ठेला को सजाने के लिए लगती है, युवाओं को अपनी और अकरशित करने के लिए काउंडर और ठेले को सजाने पर खर्च करना इस तरह से इस बिजनस में दो लाग से तीन लाग रुपए तक की लागत आ सकती है, मुनाफ़ कितना मिल सकता है, मुनाफ़ के बारे में आप चौक सकते हैं, मुनाफ़ ही इस बिजनस का सबसे अधिक आकरशन है, इसलिए मुमोस के स्टॉल की संख्या दिनो दिन बढ़ती जा रही है, एक अनुमान के नुसार इस बिजनस में मुनाफ़ा 60-70 प्रतीशत या इस से भी अधिक मिलता है, इस बिजनस से जुड़े एक अनुमवी जानकार के नुसार एक मुमोस की कुल लागत एक रुपए से डेट रुपए के बीच आती है, स्टॉल पर ये एक मुमो 3 रुपए तक बेचा जाता है, वैसे एक दुकानदार कम से कम 500 मुमोस बेचता है, यदि बाजार में मंदी हो तो वो दुकानदार 200 मुमोस तो बेच ही लेता है, यदि आप रोजाना के 200 मुमोस भी बेचते हैं, एक मुमो पर 1.500 पौने 2 रुपए तक बचत हो जाएगी, ये तो हुई नए विक्रेता की बात, जो 10-10 साथ से स्टॉल लगाये हुए हैं, जहां लाइन लगकर लोग मोमोस खरीदते हैं, बहां तो एक महीने में दो लाख से अधिकी कमाई होती है. अपना बिजनस कैसे बढ़ाएं? आप अपने बिजनस को और बढ़ाना चाहते हैं, तो आपको ओफलाइन बिजनस के साथ ओनलाइन बिजनस का सहारा लेना पड़ेगा. इसके अलावा आपने पैंफलेट, पोस्टर, बच्ची, आदिका वित्रण उंक्शेत्रों में करवाएं, जहां पर आपके संभावित ग्रहक रहते हों. इसके अलावा आप गूगल माई बिजनस में अपनी फर्म का डीटेल दे दें, तो उससे भी ग्रहक आपको मिल सकते हैं.